नमस्कार आप देख रहे हैं विद्रोही आनल्द। मैं हूँ आपके साथ नितिंत्रवेदी। आये रूख करते हैं देश विदेश की कुछ खास खबरों पर। प्रमुख शरत पवार ने शहरी नकसलियों के प्रती चताया कहा राज्य सरकार के खिलाफ नफरत का भाव भरने की कोशिश। हेमा मालिनी और प्रसुन जोशी को इंडियन फिल्म परसनाल्टी ऑफ दा इयर पुनुषकार से किया जाएगा सम्भानिक। बुंदेल खंट समीर चेंड़ाई के कई चेत्रों में आज भारी वारिश होने की संभावना यलो अलट जारी। राजस्तान में कोविट से धाई साल के बच्चे की मौत एक दिन में 18 नए मामले आये सामने। एहमदाबाद से पटना जारे विमान में अचानक खत्म होने लगा ऑक्सीजन 30,000 फीट की उचाई पर 117 लोगों ने देखा खौफनाक मंजर। दिल्ली NCR में काफी खराब केटेगरी में है हवा, AQI 332 हुआ दर्ज। चीन ने LAC पर भेजे बम, वरशक विमान, दिल्ली तक मार करने वाली CJ-20 मिसाइल से लैस है फाइटर जेट। राजधानी लखनाओं में कोरोना के नए मरीज मिलने से छेतर में हरकम, जानकी पुरम इलाके में एक ही परिवार के तीन लोग कोरोना पॉजिटिव, कैंट इलाके में एक जवान भी कोरोना पॉजिटिव, कोरोना के सभी मरीजों को होम आईसोलेशन में रखा गया, लखन करिए हमारी चैनल विद्रोही आनंद को और बेल आइकोन दमाना न भूलिए